Thank you Qraa Men for sponsoring today's video. Find more about them during this video. Hi, तो जी बात है आज से 5 साल पहले की। कॉलेज का दूसरा ईयर चल रहा था और ठीक ऐसा ही गर्मियों का मौसम था। उस समय गर्मियों की छुट्टियों में हमें समर इंटर्नशिप करने के लिए बोला जाता था। तो मैं भी फिर एक्सपोजर की तलाश में फेसबुक के तमाम प्रोडक्शन हाउसेस के पेजेस छान ही रहा होता हूँ, जब ही मेरी नज़र इस बहुत ही अमेजिंग सी तस्वीर पर पड़ती है। मैं माइंडलेस स्क्रॉलिंग रोकता हूँ और रुक के एक्चुअली ये तस्वीर का कैप्शन पढ़ता हूँ। पता चलता है कि इस तस्वीर में दिखने वाला आदमी ऑल ओवर इंडिया वॉक कर रहा है। जी हाँ, पता नहीं कितने ही हज़ारों किलोमीटर वो पैदल चल रहा है और वो ऐसा क्यों कर रहा है, इससे वो क्या हासिल करना चाहता है और चलने वाला आदमी एक्चुअली है कौन। यही जानने के लिए फिर मैं अपनी समर इंटर्नशिप को साइड करता हूं और दिल्ली से ऋषिकेश जाता हूं उस आदमी से मिलने और मिलकर उन पर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए। अब भाई इमेजिन करो कि एक 18-19 साल का लड़का है जिसने आज से पहले ज़्यादा ट्रैवल नहीं किया, जिसको दुनिया की कुछ समझ नहीं है, और वो बस अपने एंथुजियाज्म के चक्कर के अंदर दिल्ली से ऋषिकेश चले जाता है एक अनजान आदमी से मिलने के लिए। सुनने में पागलपंती लगती है ना, वो पागलपंती मैंने करी थी और मैं भाई बहुत ग्रेटफुल हूँ कि मैंने वो पागलपंती करी। ये कहानी उसी बारे में है। तो जी इन भाई का नाम है सचिन और सचिन भाई और मेरा अब बहुत ही गहरा रिश्ता बन गया है। मगर आज से 5 साल पहले जब मैं पहली बार ही ऋषिकेश गया था तब ऐसा नहीं था। तो मैं ऋषिकेश पहुंच जाता हूं और ऋषिकेश पहुंच के मैंने सोचा था कि मैं इनका एक इंटरव्यू कर लूंगा, इनसे छोटी एक बाइट ले लूंगा। बट वहां पर सचिन भाई मेरे से बोलते हैं कि देखो अगर तुम्हें ट्रू एक्सपीरियंस करना है तो तुम्हें मेरे साथ वॉक करना पड़ेगा। और मैं था पूरा एंथुजियाज्म पैशन से भरा हुआ, मैंने कहा ठीक है करेंगे, वॉक करेंगे। तो मैं ऑन the spot decide करता हूं कि मैं उनके साथ ऋषिकेश से ऑल the way walk करके हरिद्वार जाने वाला हूं वाया राजाजी नेशनल पार्क।
हमें परसों से उस बंदे के साथ वॉक करनी है और मेरे ख्याल से 3-4 दिन उसके साथ वॉक करनी पड़ेगी और ऐसी हालत में वॉक बहुत मुश्किल है।
तो एक सुबह सचिन भाई और मैं ऋषिकेश से अपनी वॉक शुरू करते हैं और हमारा प्लान ये था कि हम सनसेट से पहले पहले हरिद्वार पहुंच जाएंगे, पर ऐसा होता नहीं है। वो रात भाई साहब पता नहीं हम चलते ही जाते हैं, चलते ही जाते हैं और हरिद्वार कभी आता ही नहीं है। सनसेट हो जाता है और एक्चुअली अंधेरे में जंगलों के बीच सचिन भाई और मैं अकेले वॉक कर रहे होते हैं। मैं सच बता रहा हूँ, मौत का डर क्या होता है ये उस रात मेरे को एक्सपीरियंस हुआ था। तो और वो पूरी रात हम लोग जंगलों में वॉक करते करते निकालते हैं। हम इतना लेट हो गए थे कि चांदनी रात में नदी के उस पार मैंने 6 हाथी भी देखे थे, जैसा कि तुम इस फुटेज में देख सकते हो। मतलब इतना ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डिनरी एक्सपीरियंस था ये जो मैंने अब तक अपनी 24 साल की उम्र में उसके बाद कभी फिर से एक्सपीरियंस नहीं किया है। हाँ, बट I guess अगर उस समय हमारे आज के वीडियो के स्पॉन्सर्स हमारे साथ होते तो बात कुछ अलग हो सकती थी, क्योंकि मैं इनका एक कमाल का डायनामो पावर कैप्सूल खाकर अपनी स्ट्रेंथ और स्टैमिना दोनों मेंटेन कर पाता। पर कहते हैं ना, कभी नहीं से देर भली। So thank you Qraa Men for sponsoring today's video. दोस्तों इनकी ये डायनामो पावर कैप्सूल है आयुर्वेदिक, तो आप भी इसको चेक करें, लिंक बायो के अंदर मेंशन्ड है।
तो जी 100 बात की एक बात ये है कि मैं फिर से वो थ्रिल,
मैं रास्ते में 4 बार तो मर गया था।
<laughs> तूने बताया नहीं।
वो stepping into the unknown experience करना चाहता हूँ। कोशिश तो एक्चुअली मैंने पिछले साल भी करी थी, बट शायद मैं उस समय तक अपनी हिम्मत नहीं जुटा पाया था। बट अभी सब कुछ परफेक्ट है, ये अभी नहीं तो कभी नहीं वाली बात है। इसलिए आज ये बात आप सबको बताते हुए मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि अगले 100 दिन के लिए मैं दिल्ली छोड़कर जा रहा हूँ। जो सपना मैं इतने सालों से देखते आया हूँ, अब उसको एक्चुअली जीने का टाइम आ गया है। सो अब से अगले 100 दिन मैं अपना जीवन पूरा जी खोल के जीने वाला हूँ और इसीलिए इस अपकमिंग सीरीज़ का नाम है 100 days of dreaming, जो कि 24 तारीख से डेली इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स पर आएगी अगले पूरे 100 दिन तक। और ऐसा नहीं है कि मैं मेन यूट्यूब वीडियोस बनाना छोड़ दूंगा, तो ये 100 वीडियोस तो आएंगी ही आएंगी और इसके साथ हमारे यूट्यूब पे महीने की 3 वीडियोस जैसी अभी आती हैं वो भी आती रहेंगी। और दोस्तों मैं सच बता रहा हूँ, ये बहुत टाइम बाद ऐसी पहली चीज़ है जो मैं ट्रूली एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ। अगर मैं यूट्यूब वीडियोस नहीं भी बना रहा होता या फिर मेरे को इस ट्रिप पे वीडियोस बनाने का मौका नहीं भी मिलता, मैं तब भी चाहता कि मैं ये सब चीज़ एक्सपीरियंस करूँ। लास्ट में मेरे को एक और चीज़ याद आती है, मैंने लाइफ के बारे में ना एक ओशो की एक बहुत ही खूबसूरत सी लाइन पढ़ी थी। उनसे एक औरत सवाल करती है और वो पूछती है कि what is the goal of life, जिसपे ओशो बहुत ही पोलाइटली और बहुत ही इंटरेस्टिंग आंसर देते हैं। वो बोलते हैं कि the goal of life is life itself. और ये चीज़ मेरे को छू गई। मतलब मैं ऐसा सुनता नहीं हूँ कि बहुत सारे मैं बाबा या फिर इन्फ्लुएंशियल पीपल के मैं ऐसा स्पीचेस सुन रहा हूँ, ऐसा नहीं है, बट पता नहीं क्यों ये वाली बात मेरे दिल में घर कर गई। मतलब कितनी परफेक्ट बात है कि ये जीवन मिला है तो इसको एक्सपीरियंस करो, सुख एक्सपीरियंस करो, दुख एक्सपीरियंस करो, दर्द एक्सपीरियंस करो और प्यार भी एक्सपीरियंस करो। <laughs> तो खैर इसी नोट पर आज का वीडियो खत्म करते हैं। और अगर एक्चुअली आप मेरे को नेक्स्ट मेरी 100 डेज की सीरीज में सपोर्ट करना चाहते हो तो कंसिडर करना कि आप हमारे चैनल के मेंबर बन जाओ। ये डेस्कटॉप से ही हो सकता है, फोन से आप एक्चुअली चैनल की मेंबरशिप सब्सक्राइब नहीं कर सकते। कुछ 89 रुपीज़ से मेंबरशिप का सब्सक्रिप्शन ऑन है, अभी हमें 5 लोग सब्सक्राइब करते हैं। जेन्युइनली काफ़ी हेल्प होगी अगर आप एक्चुअली सपोर्ट कर सकते हैं और मेंबरशिप का बटन प्रेस कर सकते हैं। तो जी ये था आज का एक छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक, एक कॉमेंट एंड 24 तारीख से मिलते हैं अगले 100 दिन तक daily with 100 days of dreaming. Thank you so much दोस्तों, बाय बाय।